हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel AJ Ayurveda में। दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा ऑयल बनाकर तैयार करके बताएंगे आपको, जिसको आप अपने लिंग पर अप्लाई करेंगे। लिंग पर लगाने से इससे आपकी टाइमिंग तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, बल्कि आपकी लिंग की सेंसिटिविटी भी घट जाएगी। सेंसिटिव इतना हो चुका है, जैसे कि सेंसिटिविटी क्या होती है वो मैं बता देता हूँ। जब आपका लिंग जो है, आप लिंग आप आ, सेक्स करने जाते हैं, संभोग करने जाते हैं, तो जैसे ही जाते हैं वैसे ही झड़ जाते हैं। थोड़ा दो तीन आ, मतलब दो तीन बार किया, बस दो तीन बार में ही आपका वीर्य निकल जाता है। तो इस प्रकार की समस्या से समाधान मिलेगा और आपके लिंग की लंबाई मोटाई भी बढ़ेगी इस ऑयल से, और आपको टाइमिंग भी बढ़ेगी, टाइमिंग भी बढ़ेगी, सेंसिटिविटी भी घटेगी। बहुत अच्छा ऑयल, इससे अच्छा आयुर्वेदिक ऑयल कोई बता नहीं सकता है आपको पूरे YouTube पर। तो चलिए पूरा वीडियो हमारा देखिए किस तरह से इस ऑयल को हमें हमें बनाना है और क्या कौन-कौन से ऑयल चाहिए हमें, वो सब हम आप जानकारी आपको देंगे। देखो ये ऑयल जो बना के तैयार होगा ये कोई ज़्यादा महंगा नहीं है, आपको सिर्फ ये चार ऑयल लेकर आने हैं। दस रुपये का ये आएगा कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल ये आपका नारियल का तेल है, ये आपका जैतून का तेल है, ऑलिव ऑयल ये भी आपका बीस तीस रुपये का ही आता है, ज़्यादा डेढ़ सौ रुपये का आता है, डेढ़ सौ रुपये का आएगा ये। छोटा ले लेना, ले लेना, छोटी शीशी ले लोगे तो और सस्ता आ जाएगा। उसके बाद ये है जायफल का तेल। जायफल का तेल आपको मार्केट में एमआरपी में दिखा दे रहा हूँ, साठ रुपये का है, साठ रुपये का आपको मिल जाएगा मार्केट में। और उसके बाद आपको लेना है लौंग का तेल। लौंग का तेल भी आपको लगभग ऐसे ही मिल जाएगा बीस पच्चीस रुपये का। ये आप तीनों चारों चीज़ें लेकर आ जाइए। अब आपको इसका ऑयल कैसे बनाना, इसकी मात्रा बहुत ध्यान में आपको रख के बनानी है, क्योंकि ये लौंग का तेल और जायफल का तेल जो होता है बहुत ही तीक्ष्ण होते हैं। इनको डायरेक्ट त्वचा पर लगाएंगे तो आपकी त्वचा पर जलन, खुजली जैसी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, ऐसी समस्याएं आ सकती हैं। आपको क्या करना है, आपको किसी ऑयल के साथ, किसी भी ऑयल के साथ इसको ऑयल यूज़ करना है। जैसे आप लौंग का तेल यूज़ करेंगे और कितना यूज़ करना है वो भी मैं बताऊंगा। बहुत कम मात्रा में इसको यूज़ किया जाता है। जैसे लौंग का तेल आपको कोकोनट ऑयल में डालकर ही लगाना है, उससे पहले आपको लगाना नहीं। जायफल का तेल आपको कोकोनट या, या ऑलिव ऑयल में ही मिक्स करके लगाना है, ऐसे ही लगाना होता है। इसके अलावा आपको और कुछ नहीं करना है। तो चलिए बनाते हैं हम आज का ऑयल। कैसे इस ऑयल को बनाएंगे, तैयार करेंगे। सबसे पहले हम इनको साइड में कर देते हैं और एक कटोरी ले लेते हैं। इसमें हम बनाएंगे ऑयल, ठीक है। और ऑयल की मात्रा, कौन से ऑयल की मात्रा कितनी होगी वो हम देखेंगे ज़रा इस वीडियो में, आपको बताएंगे पूरा पूरा। आप बने रहिए हमारे साथ। तो सबसे पहले हमने ये, ये आ, कोकोनट ऑयल ले लिया है। अब कोकोनट ऑयल को हम इस तरह से एक कोकोनट ऑयल की एक चम्मच, ये एक चम्मच मैंने ऑयल ले लिया है, इसको डाल लेना है, ठीक है, कटोरी में। एक चम्मच कोकोनट ऑयल हो गया। उसके बाद जैतून का तेल, ये थोड़ा कम बचा है मेरे पास, बस दिखाने के लिए आपको मैंने ये वीडियो बनाया है, नहीं तो नया लाना पड़ता, क्या फ़ायदा। एक चम्मच इसमें ऑलिव ऑयल मिक्स कर लेना है आपको, ठीक है। एक चम्मच इसमें आपने ऑलिव ऑयल मिक्स कर लिया, जैतून का तेल। अब आपको क्या करना है, अब आपको लेना है जायफल का तेल। इसका बहुत ध्यान रखना है, बहुत मतलब ये बहुत तीक्ष्ण होता है, बहुत गर्म होता है, इसकी ज़रा ध्यानपूर्वक ही इसका सेवन किया जाता है, लगाया जाता है। हमको क्या करना है, हमको सिर्फ और सिर्फ चार बूंद, चार बूंद इसका जायफल का तेल, चार बूंद आपको एक दो तीन चार इतना इतना ये लगभग मिक्स करना है। थोड़ा और डाल लेता हूँ, ए हाँ बस इतना इतना ऑयल आपको इसमें ऐड कर लेना है, ठीक है। ये ऐड हो गया। उसके बाद जायफल के तेल के बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है लौंग का तेल। अब लौंग का तेल भी बहुत ही ज़रूरी है आपको जानना कि कितना इसमें डालना पड़ता है हमें लौंग का तेल। लौंग का तेल इस तरह का निकलेगा, बहुत छोटा होता है, आप अच्छी क्वालिटी का भी ले सकते हैं, ये चीप क्वालिटी का है थोड़ा, आप चाहें तो अच्छी क्वालिटी का भी परचेज कर सकते हैं। उससे बोल देना मार्केट में पंसारी की दुकान पर या फिर किसी भी किसी भी दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगा। ये भी अच्छा ऑयल है, पैकिंग इसकी अच्छी है, ये भी अच्छा ऑयल है। अब आपको लौंग का तेल कितना लेना है वो मैं आपको बता देता हूँ। लौंग का तेल आपको सिर्फ और सिर्फ दो बूंद इसमें डालना है, दो बूंद, ए एक दो, ठीक है, बस चार बूंद हो गया ये ये बहुत ज़्यादा हो गया, लेकिन हमें सिर्फ दो बूंद चाहिए, इसमें इतना ऑयल चाहिए सिर्फ ये, ठीक है। अब हम इसको बंद करके लगा के रख दे रहे हैं, बाकी की बात हम आपको बताते हैं। अब आपको क्या करना है, इस ऑयल को इस तरह से ऐड कर लेना है पूरा सबको। ये एक बार का डोज है आपका, एक बार लगाना है। ये सिर्फ आपको लिंग पर ही मालिश नहीं करनी है इसकी, इसकी आपको मालिश करनी है अपने वृषण पर भी, जो आपके गोलियां होती हैं उन पर भी इसकी मालिश करनी है। तो ये ऑयल आपका बनके तैयार हो गया, इसमें अच्छी खुशबू आ रही है। अच्छा, इसको लगाना कैसे है, किस तरह से लगाना है, ये लगाने की तरीका इस तरह से होता है। देखो आप लिंग पर, ये लिंग है आपका, इस पर ऐसे ऐसे इस तरह से लगाएंगे, ऐसे आगे की तरफ को इसका करेंगे, ठीक है, इस तरह से लगाएंगे और खूब लगा के पूरे लिंग पर लगाना है। और जो गोलियां हैं उन पर भी आपको मालिश करनी है इसकी बहुत अच्छे से। इस तरह से आप मालिश कर सकते हैं इसकी। आप देख रहे हैं मैं मालिश कर रहा हूँ, इस तरह से आपको मालिश करनी है। और ये मालिश कम से कम चार से पाँच मिनट आपको करनी है। चार से पाँच मिनट ऐसे ही इसी तरह से आपको मालिश करते रहना है इस ऑयल से, इस ऑयल को लगाकर।
इससे क्या होगा, आपकी जो त्वचा की सेंसिटिविटी है, जैसे आप जाते ही झड़ जाते हैं, जाते ही आपका पानी निकल जाता है, तो इस ऐसी समस्याओं के लिए ये ऑयल जो है बहुत कारगर है, बहुत कारगर है। आप जाएंगे, आप टाइमिंग आप देख लेंगे, आप एक बार इसको लगाकर इसको लगाकर संभोग मत करना, ये याद रखना, इसको लगाकर संभोग मत करना। जब भी आप संभोग करें तो आप जाने का जब प्लान बने आपका, तो आप इस ऑयल इसको इस तरह से पोंछ लें, ठीक है, या फिर किसी साबुन से धो लें, ठीक है। इसको लगाने लगाने का तरीका तो ये थोड़ा वैसा लगेगा आपको, ऐसा लगेगा जैसे कि जलन सी पड़ रही है हमारे लिंग पर, थोड़ी थोड़ी हल्की हल्की चींटियाँ सी काटेंगी, बल्कि ज़्यादा आपको कोई नुकसान नहीं होगा। पूरा वीडियो देखना, सब कुछ बताता हूँ मैं। तो इस तरह से आप लिंग पर लगा सकते हैं। इससे आप अपनी त्वचा, मेन चीज़ है त्वचा की सेंसिटिविटी। अगर सेंसिटिव ज़्यादा है आपका लिंग तो आपकी टाइमिंग जो है वो बहुत कम हो जाती है। अगर त्वचा की जो त्वचा है वो सेंसिटिविटी उसकी ख़त्म हो जाएगी तो आपकी टाइमिंग परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो इस तरह से आपको इस ऑयल का सेवन करना है, लगाना है। इतना ऑयल बन जाएगा। ये आप दो बार के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दो बार सुबह शाम भी लगा सकते हैं। थोड़ा बहुत बचेगा तो आप सुबह शाम रात को लगाया आपने, फिर आप सुबह भी इसको मालिश कर सकते हैं नहाने के बाद, ठीक है। फिर अपने काम पर चले जाइए आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये इस तरह से आपको लिंग पर आगे की तरफ ही लिंग पर इसको लगाना है, अप्लाई करना है इसी इसी तरफ, ठीक है, इस तरफ। और जो गोलियां हैं आपकी उन पर भी आपको मालिश करनी है नीचे, ठीक है, सब पर सब पर मालिश करनी है, इस तरह से मालिश करनी। लगा एक पहली दिन पहले दिन अगर आप मालिश करेंगे इसकी, पहले दिन ही मालिश करने के बाद आप इसको पोंछ लीजिए किसी कपड़े से, ठीक है। पोंछने के बाद फिर आप संभोग करेंगे। जब आप संभोग करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी जो जो टाइमिंग है वो कितनी ज़्यादा हो गई, कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। संभोग करने के लिए जब भी आप जाएंगे पहले दिन से ही, पहले दिन से ही, पहले दिन से आपको इतना फास्ट रिजल्ट मिलेगा इसका, बहुत ज़्यादा। आप सोच में पड़ जाएंगे कि पहले क्यों नहीं पता चला ये नुस्खा। अभी भी मे, क्योंकि इसमें सुन्नापन आ जाता है, सुन्नपन आ जाता है। ये उंगली मेरी मेरी ऐसा लग रहा है जैसे कि सुन्न हो गई है, अभी ऑयल लगाया इस वजह से। सुन्न माने जैसे कि आप स्प्रे यूज़ करते हो संभोग करने के लिए, उस तरह का ये ऑयल बन के तैयार हो गया। ये बहुत ही सेंसिटिविटी आपकी दूर करेगा, बहुत ही अच्छा ऑयल है, आपको नुकसान बिल्कुल होने नहीं देगा, आपकी किसी भी प्रकार की आपको समस्या एलर्जी नहीं होगी, ठीक है। आप इसको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। मैंने दिखा दिया आपको जायफल का तेल, लौंग का तेल, आपका नारियल का तेल और ऑलिव ऑयल, ये ऑलिव ऑयल, ठीक है, जैतून का तेल, ये चार ऑयल आपको चाहिए होंगे, सिर्फ और सिर्फ चार ऑयल। इन चारों ऑयल से ही आप अपनी सारी समस्याएं ठीक कर सकते हैं लिंग की। अगर लिंग आपका बहुत छोटा है, टेढ़ा है, किसी भी प्रकार से समस्या आ आ गई है आपके लिंग में, तो आप इस तरह से इस ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। ये ऑयल है, ठीक है, ज़्यादा रुपए के भी नहीं आते, सस्ते आते हैं, तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर देना, चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। ये आप देख सकते हैं, हमने हम आज मार्केट आपको दिखाने के लिए मार्केट से ख़रीद कर लाए थे। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।